तो स्वागत करता हूँ आपका अपने ही YouTube channel I love student sumit kumar। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और साथ में दबाइए बेल आइकन। आज मैं आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट मुहावरे लेकर आया हूँ। आज मैं आपको 30 ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट मुहावरे बताऊंगा जो ज़्यादातर परीक्षा में पूछे जाते हैं और अनसॉल्व से मैंने जो कुछ लिए हैं जो ज़्यादातर एग्जाम में पूछे गए हैं, तो मैं वही 30 इंपॉर्टेंट बताऊंगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। और इनका अर्थ भी बताऊंगा और उनका वाक्य कैसे प्रयोग करते हैं वही बताऊंगा। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो देखिए, पहला दिया गया अंगूठा दिखाना, ठीक है। इसका अर्थ क्या होता है? इनकार करना। जैसे किसी ने किसी को अंगूठा दिखाया तो उसका मतलब उसने इनकार कर दिया। इसे अगर हम वाक्य में प्रयोग करेंगे किस तरीके से करेंगे, जैसे कि किसी व्यक्ति ने अपने बेटे से कहा कि मतलब किसी ने व्यक्ति ने उसके बेटे से कहा कि अगर ये इंटर कर लेगा तो वह उसकी नौकरी लगवा देंगे, ठीक है। किसी व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति से कहा कि अगर तुम्हारा बेटा इंटर कर लेगा तो मैं उसकी नौकरी लगवा दूंगा। बेटे के प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होने पर उसी ने उसने मतलब उन्हें याद दिलाई तो उन्होंने क्या कहा, अंगूठा दिखा दिया। उसने कहा आपने कहा था कि हम नौकरी लगवाएंगे, ठीक है। तो उन्होंने कहा क्या कहा, याद दिलाई बात, तो उसने अंगूठा दिखा दिया, यानी इनकार कर दिया। तो अंगूठा दिखाने का अर्थ क्या हो गया, इनकार करना। इसका अर्थ और इसका और अपना जो वाक्य होता है वो अपने हिसाब से भी लिख सकते हो, चाहे जो मत-, मैंने बताया इस तरीके से, या अपने हिसाब से बनाकर भी लिख सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपको दो नंबर तभी मिलेगा जब आप अर्थ और वाक्य दोनों लिख कर आओगे तब। अगर सिर्फ अर्थ लिख के आओगे वाक्य नहीं लिखोगे तो आपको एक ही नंबर मिलेगा, ठीक है। इसी तरीके से होता है दूसरा अंगूठा चूसना। अंगूठा चूसना जैसे छोटे बच्चे अंगूठे चूसते रहते हैं, तो इसका अर्थ क्या है, बड़े होकर भी बच्चों की तरह ना समझी की बात करना। बड़े हो गए और बच्चों की तरह नासमझी की बात करते हैं। जैसे कभी तो समझदारी की बात किया करो, कब तक अंगूठा चूसते रहोगे। तो ये क्या है, उसका अर्थ हो गया बड़े होकर भी बच्चों की तरह नासमझी की बात करना। इसी तरीके से मोस्ट इंपॉर्टेंट देखते हैं अंग लगाना। अंग लगाना क्या होता है, स्नेह से लिपट लेना, ठीक है। जैसे किसी, किसी के बेटे ने 80% अंक बोर्ड एग्जाम में 80% अंक लेकर आया है, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, उसे अंग से लगा लिया, ठीक है, अंग से लगाना, ठीक है। ये आपको तीनों क्लियर हुए, इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में ज़्यादातर पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने 30 इंपॉर्टेंट लिए हैं जो ज़्यादातर एग्जाम में पूछे गए अनसॉल्व से और पेपर से, ठीक है। इसी तरीके से अगला है अंधे की लाठी, ठीक है। अंधे की लाठी, तो इसका अर्थ होता है एकमात्र सहारा होना। अगर इसे हम वाक्य में प्रयोग करना चाहें, जैसे बोले कि एकमात्र सहारा होना, जैसे निराशा में प्रतीक्षा अंधे की लाठी है। जैसे हम कोई नाराज है यानी निराशा है, तो निराशा में प्रतीक्षा क्या है, अंधे की लाठी है। इसी तरीके से अपने आप भी वाक्य का प्रयोग कर सकते हो, ठीक है। इसी तरीके से अगला दिया गया अंबर के तारे गिनना। जैसे कि हम रात में बाहर गर्मियों के टाइम पे बाहर मौसम में लेटे होते हैं, हमको नींद नहीं आती है, तो हम ऊपर आसमान की तरफ देखते हैं, क्या करते हैं, तारे को देखते हैं, तारे को गिनते हैं। तो वहाँ पर यहाँ पर उसका अर्थ है कि अंबर के तारे गिनना यानी नींद ना आना, ठीक है। इसी तरीके से आप अपने वाक्य को भी बना सकते हो, जैसे तुम्हारे वियोग में मैं रात भर अंबर के तारे गिनता रहा, ठीक है। इसी तरीके से अगला दिया गया है अंधों में काना राजा, अंधों में काना राजा, इसका अर्थ क्या है? मूर्खों के बीच कम ज्ञान वाले को भी श्रेष्ठ ज्ञानवान माना जाता है, क्योंकि जब सब बहुत सारे मूर्ख बैठे हुए हैं, अगर उनमें कोई जिसके पास थोड़ा ज्ञान है, यानी बीच में अगर कम ज्ञान है उसके पास, तो भी वो क्या होगा? श्रेष्ठ ज्ञानवान माना जाएगा, क्योंकि बाकी तो सब मूर्ख है ना। तो इसी तरीके से आप वाक्य में भी प्रयोग कर सकते हो। तो वाक्य में कैसे प्रयोग करोगे? जैसे कक्षा आठवीं पास मुंशी जी अंधे में कोने जैसे जो जैसे कोई स्कूल है, ठीक है, उसमें कोई मुंशी जी है, वो आठवें पास है, तो अंधों में काने राजा हुए करते थे, क्योंकि तब बारह बारह कोस तक विद्यालय ना थे, जिसमें मतलब बारह बारह तक का कोई कॉलेज नहीं था। तो मुंशी जी जो थे तो उन बच्चों के बीच में क्या थे? श्रेष्ठ ज्ञान वाले, ठीक है, श्रेष्ठ ज्ञानवान थे। तो अंधों में काना राजा, इस तरीके से आप अर्थ भी लिख सकते हो। आपके छः नंबर ये क्लियर होंगे, मतलब छः क्वेश्चन यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लियर है। इसी तरीके से और भी देखते हैं। देखिए अगला है यहाँ पर अकल का अंधा, ठीक है, अकल का अंधा, इसका अर्थ क्या है? मूर्ख। अकल का अंधा यानी मूर्ख। अगर हम बाकी प्रयोग करेंगे, जैसे मैं कर रहा हूँ कि वह लड़का तो अकल का अंधा है, उसे कितना भी समझाओ मानता ही नहीं है, ठीक है, तो ये क्या हो गया? अकल का अंधा मूर्ख, ठीक है। इसी तरीके से अकल के घोड़े दौड़ाना, ठीक है, अकल के घोड़े दौड़ाना, तो इसका अर्थ क्या हो जाएगा? हवाई कल्पनाएँ करना, ठीक है, हवाई कल्पनाएँ करना। अगर हम इसे अर्थ अगर इसका निकालें अकल के घोड़े दौड़ाना, तो यहाँ पर होगा कि परीक्षा में सफलता परिश्रम करने से ही मिलती है, केवल अकल के घोड़े दौड़ाने से नहीं, ठीक है। इसका अर्थ इस तरीके से आप प्रयोग कर सकते हैं। और बाकी भी जैसे कि मैंने अभी बताया आपको कि परीक्षा में सफलता परिश्रम करने से ही मिलती है, ना कि केवल अकल के घोड़े दौड़ाने से, ठीक है। इसी तरीके से अगला दिया गया अकल पर पत्थर पड़ना। अकल पर पत्थर पड़ना मतलब जो वृद्धि है वो नष्ट होना। अकल पर कहते नहीं है तुम्हारी अकल पर, तुम्हारी अकल पर पत्थर पड़ रहा है, यानी तुम्हारी बुद्धि नष्ट हो गई है। तो यहाँ पर इसका अर्थ मैं आपको बताऊँ, जैसे कि राजा दशरथ ने कैकेयी को बहुत समझाया कि वह राम को वन भेजने का वरदान ना मांगे, पर उसका क्या हुआ, पर उसकी अकल पर पत्थर पड़े हुए थे, अतः वह ना मानी, यानी उसके अकल पर क्या थे, पत्थर पड़े हुए, तो वह नहीं मानी, ठीक है। तो वृद्धि नष्ट हो जाना, वृद्धि नष्ट हो जाना। अपनी खिचड़ी अलग पकाना, सबसे पृथक काम करना, इसका अर्थ है अपनी खिचड़ी अलग पकाना, सबसे पृथक काम करना, ठीक है। जैसे मैं आपको अर्थ बताऊं इसका, जैसे कोई व्यक्ति अपना काम अलग करता है तो उसे हम बोलते हैं वह अपनी खिचड़ी अलग पकाता है, यानी अपनी खिचड़ी अलग पकाना, सबसे पृथक काम करना। कोई अलग काम करे तो वह अपना खिचड़ी अलग पकाना, उसका अर्थ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से अधजल गगरी छलकत जाए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
वैसे तो सारे यहाँ पर तीन सौ दिए गए हैं, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट ही है, लेकिन ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये पूछा गया है अधजल गगरी छलकत जाए, इसका मतलब है अज्ञानी पुरुष ही अपने ज्ञान की सेखी बघारते हैं, ठीक है। अज्ञानी पुरुष ही अपने ज्ञान की ज्ञान की सेखी बघारते हैं। किस तरीके से अगर इसका अर्थ निकालें, जैसे कि आठवीं फेल कोमल अपनी विद्वता की बड़ी बड़ी बातें करती है, आखिर करे भी क्यों नहीं, क्योंकि अधजल गगरी छलकत जाए, ठीक है, इसका अर्थ हो जाएगा। इसी तरीके से अपना उल्लू सीधा करना, ठीक है, अपना उल्लू सीधा करना, इसका अर्थ है अपना काम निकालना। जैसे नेता लोग आते हैं अपना उल्लू सीधा करते हैं, वोट के टाइम पे आते हैं, पैर को छूते हैं, तो यानी वो अपना उल्लू सीधा कर लेते हैं। तो यहाँ पर अपना काम निकालना, दूसरों को हानि पहुंचाना, तो क्या हो जाएगा, अपना उल्लू सीधा करना, अपना काम निकालना। इसका अर्थ इसी तरीके से आप लिख सकते हैं, कुछ लोग अपना उल्लू सीधा करने के लिए दूसरों को हानि पहुंचाने से भी नहीं चूकते, ठीक है। इसी तरीके से अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनाना बनना, ठीक है, अपनी प्रशंसा स्वयं करना, तो अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना। किस तरीके से, जैसे कोई अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनने वाला की सम्मान धीरे धीरे कम हो जाता है। अगर कोई अपनी ही प्रशंसा व्यक्ति करे तो उसी को बोलेंगे अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना, अपनी प्रशंसा स्वयं करना। इसी तरीके से हम अपने हिसाब से भी अर्थ को प्रयोग कर सकते हैं। इसी तरीके से अगला दिया गया है अपने पैरों पर खड़ा होना, स्वावलंबी होना, अपने पैरों पर खड़ा होना। जैसे कि जब तक लड़का अपने पैरों पर खड़ा ना हो जाए तब तक उसकी शादी करना उचित नहीं है। अपने पैरों पर खड़ा होना, इसका मतलब स्वावलंबी होना, ठीक है। आ बैल मुझे मार, जैसे आगे बैल मैं उससे कह रहा हूँ आ बैल मुझे मार, यानी मैं क्या कर रहा हूँ, विपत्ति ले रहा हूँ ना, जानबूझकर विपत्ति मोल लेना, ठीक है। आ बैल मुझे मार, ये पूछा गया है पिछली बार। इस, इसका अर्थ अगर हम निकालें तो अकारण निंदा करने के स्वभाव के कारण उसने फिर आ बैल मुझे मार बात सिद्ध कर दी, ठीक है। जानबूझकर विपत्ति मोल लेना, अपने हिसाब से भी अर्थ इसका निकाल सकते हैं। अर्थ निकालने में कोई ज़्यादा कठिनाई नहीं होती, अपने हिसाब से जो मन हो, जो समझ में आए आप निकाल सकते हैं, लेकिन अर्थ आपको सही लिखना है, ठीक है। अर्थ अगर गलत होगा तो आप वाक्य होगा वो भी नहीं सही से बना पाओगे। आकाश पाताल एक करना, अत्यधिक प्रयत्न अथवा परिश्रम करना, अत्यधिक प्रयत्न अथवा परिश्रम करना। जैसे कि अत्यधिक, इसका मतलब है कि बानरों ने सीता जी की खोज के लिए आकाश पाताल एक कर दिया, ठीक है। इसी तरीके से और भी देखते हैं, जैसे यहाँ पर दिया गया आँख का तारा, ठीक है, आँख का तारा अत्यंत प्यारा, यानी प्रत्येक सुपुत्र अपने माता पिता की आँख का तारा होता है, ठीक है। इस तरीके से आप वाक्य प्रयोग कर सकते हैं, आँख का तारा अत्यंत प्यारा। आंखों में धूल झोंकना यानी धोखा खाना, आंखों में धूल झोंकना धोखा खाना। राम बहुत समझदार है, जैसे अर्थ निकालें आंखों में धूल झोंकना, जैसे राम कितना समझदार व्यक्ति है लेकिन उनकी आंखों में धूल झोंक कर उसे किसी ने नकली नोट दे दिया, आंखों में धूल झोंकना, ठीक है।
इसका अर्थ होगा धोखा देना। ईद का चाँद होना, जैसे कभी कभी दर्शन देना, जैसे ईद का चाँद होता है कभी कभी ईद का चाँद होना कभी बहुत दिनों के बाद निकलता है, जब कभी कभी दर्शन देना, कभी कभी जो दर्शन देता है ईद का चाँद होता है तो उसे बोलते हैं ईद का चाँद होना, कभी कभी दर्शन देना। तभी कहते हैं लोग, कोई किसी का दोस्त जाता है बाहर तो बाहर से जब आता है तभी कहते हैं तुम तो ईद के चाँद हो गए थे, ठीक है, कभी कभी दर्शन देना, ठीक है। इसी तरीके से हम देखते हैं ऊँट के मुंह में जीरा, ऊँट के मुंह में जीरा, जैसे थोड़ा खाना वाला यानी बहुत कम मात्रा में कोई वस्तु देना। जैसे जैसे मैं आपको बताऊं, मोहन प्रतिदिन दस रोटियां खाता है, उसे दो रोटियां देना तो ऊँट के मुंह में जीरा देने के समान है, क्योंकि ऊँट कितना बड़ा होता है, उसका मुंह कितना बड़ा होता है, जीरा छोटा सा होता है। तो कोई दस रोटियां खाता है उसे दो रोटियां देना वो उसके लिए क्या होगा, ऊँट के मुंह में जीरा, बहुत कम मात्रा में कोई वस्तु देना, ठीक है। अर्थ समझ गए इसका, आप वाक्य अपने आप निकाल सकते हो। इसी तरीके से एक अनार सौ बीमार, एक वस्तु के लिए बहुत से व्यक्तियों द्वारा प्रयत्न करना, ठीक है। एक अनार सौ बीमार, एक वस्तु के लिए बहुत से व्यक्तियों द्वारा प्रयत्न करना। जैसे मेरे पास पुस्तक एक है और मांगने वाले दस छात्र हैं, यह तो वही बात है ही ना कि एक अनार सौ बीमार, ठीक है। इस तरीके से आप अर्थ निकाल सकते हो। घी के दिए जलाना, घी के दिए कब जलाते हैं, जब खुशी मनाते हैं, दीपावली के टाइम देखो दिए जलाते हैं, तो यहाँ पर मतलब है घी के दिए जलाना, इसका अर्थ होगा खुशी मनाना, ठीक है। जैसे अपने प्रतिद्वंदी की हार पर सुनील ने घी के दिए जलाए, यानी अपने दुश्मन को उसने हरा दिया और उसने घी के दिए जलाए, खुशी मनाना, जब खुशी मनाते हैं तब घी के दिए जलाते हैं। अर्थ आप लिखोगे और वाक्य अपने हिसाब से वाक्य को प्रयोग कर सकते हो। इसी तरीके से जूतियाँ चटकाना, ये 2019 में पूछा गया था क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम में। जूतियाँ चटकाना, इसका अर्थ है मारा मारा फिरना, व्यर्थ में यहाँ वहाँ घूमना, ठीक है। इसका अर्थ कैसे निकालेंगे, जैसे पिता ने अपने निकम्मे पुत्र को फटकार लगाते हुए कहा, बेटा यूं ही जूतियां चटकाते घूमने से कोई भला नहीं होने वाला, कुछ मेहनत करना सीखो, यानी वो इधर उधर मारा मारा फिरना, व्यर्थ में यहाँ वहाँ घूमना, तो क्या होगा, जूतियां चटकाना। दांतों तले उंगली दबाना, दांतों तले उंगली दबाना यानी आश्चर्यचकित होना, दांतों तले उंगली दबाना आश्चर्यचकित होना। जैसे कि महारानी लक्ष्मीबाई के रण कौशल को देखकर अंग्रेजों ने दांतों तले उंगली दबा ली, ठीक ठीक है। इस तरीके से आप अर्थ निकाल सकते हो। दाल में काला होना, दाल में काला होना दोष छिपे होने का संदेश होना, जिसमें जैसे कि दोष छिपे होने का संदेश होना, दाल में काला होना, ठीक है। इस तरीके से आप इसका अर्थ भी निकाल सकते हो। जैसे कि पड़ोसी के घर पुलिस को आया देखकर पिता ने पुत्र से कहा, जैसे पड़ोसी के मुझे तो दाल में कुछ काला लगता है, यानी दांतों तले उंगली दबाना हो गया, आश्चर्यचकित होना, और दाल में काला होना दोष छिपे होने का संदेश होना। जैसे कि पिता ने पुत्र से कहा कि पड़ोसी के घर पुलिस आई कि मुझे कुछ दाल में काला लग रहा है, ठीक है। इस तरीके से आप इसका अर्थ निकाल सकते हो और वाक्य प्रयोग कर सकते हो अपने हिसाब से। इसी तरीके से दूध का दूध पानी का पानी, यानी सही और उचित न्याय का पता लगाना, ठीक है।
सही और उचित न्याय का पता लगाना। यानी विक्रमादित्य के राजा में प्रजा सब प्रकार से संतुष्ट थी, क्योंकि उनके यहाँ दूध का दूध पानी का पानी किया जाता था, ठीक है। तो इसका आप वाक्य किस तरीके से प्रयोग कर सकते हो। इसी तरीके से नाक काटना, नाक काटना का अर्थ होता है बेइज्जती होना, ठीक है। कि जैसे लोग कहते नहीं है मेरी तो नाक कट गई, यानी बेइज्जती हो गई, ठीक है। यानी जैसे बेटे के चोरी करते हुए पकड़े जाने पर निखिल के पिता की नाक कट गई, ठीक है। बेटे की चोरी पकड़े जाने पर निखिल के पिता के या कोई भी नाम लिख सकते हो अपने हिसाब से वाक्य प्रयोग कर सकते हो, उसकी नाक कट गई यानी बेइज्जती हो गई, बेइज्जती होना, ठीक है। इसी तरीके से एक दो नौ दो ग्यारह और एक होता है एक और एक ग्यारह, ठीक है। यहाँ पर देखिए नौ दो ग्यारह होना, इसका मतलब है गायब हो जाना, नौ दो गायब हो जाना। जैसे पुलिस को देखकर अपराधी नौ दो ग्यारह हो गया यानी भाग गया, या अपने हिसाब से कर सकते हो पुलिस को देखकर ग्राहकाट भाग गया यानी गायब हो गया, नौ दो ग्यारह हो गया, ठीक है। इसका अर्थ होता है गायब होना, भाग के अपने हिसाब से भी प्रयोग कर सकते हो, ठीक है। इसी तरीके से लोहा लोहे को काटता है, कठोर बनकर ही कठोरता का समाधान किया जाता है, ठीक है। कठोर बनकर ही कठोरता का समाधान किया जाता है। इसका वाक्य आप अपने हिसाब से भी प्रयोग कर सकते हो, या इस तरीके से लिखो, कश्मीरियों ने जब अपनी सुरक्षा के लिए स्वयं हथियार उठाए तब जाकर वहाँ कुछ शांति स्थापित हुई, क्योंकि वे जानते थे कि लोहा ही लोहे को काटता है, ठीक है। इसी तरीके से एक और देखते हैं। इसके बाद है हाथ पीले करना, ठीक है। हाथ पीले करना, इसका मतलब होता है विवाह करना। जैसे जब विवाह होता है तो लड़के के हाथ क्या किए जाते हैं, पीले किए जाते हैं। तो इसका आप वाक्य अपने हिसाब से भी प्रयोग कर सकते हो, हाथ पीले करना यानी विवाह करना। जैसे कमला अपने पति की मृत्यु के पश्चात बड़ी मुश्किलों से अपनी बेटी के हाथ पीले कर सकी, ठीक है, अपनी बेटी के हाथ पीले कर सकी यानी विवाह करना। इस तरीके से आप मोस्ट इंपॉर्टेंट तीसों को पढ़ लीजिए, समझ लीजिए, पेपर में इन्हीं से आ जाएगा क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में पूछे गए ज़्यादातर अनसॉल्व से और पेपर से हमने लिखे हैं आपको। इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो जल्द आएगी, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना।